हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है वूदय ओनलाइन क्लासेस में दोस्तों यह मेरा क्लास तेंद के मैं थे जो प्रस्णावली 5.1 है मेरा एक के तीसरा कुचन है हम दो कुचन बना दी है अगर नहीं देखे हैं तो जा करके देख लिए और मेरा तीसरा कुचन है कि प्र खुदा ही लागत कितना प्राथम मेटर के लिए मेटर के लिए खुदा ही लागत देर सो रुपिया है इसके बाद जितना मेटर आगे जागा एक मेटर दो मेटर जितना आगे बरहेगा उतना पचास पचास रुपिया एड करेगा तो चलिए हम इसको एपी में देखते है क यहां पर लिखते हैं, यहां पर लिखते हैं, प्राथम मेटर के लिए तो मेरा कितना 1.500 रुपया है, यहां पर लिखेंगे, प्राथम, प्राथम मेटर के खुदाई लागत, प्राथम मेटर के खुदाई लागत, यह यह अप्लिक देंगे यह यह गई है और नो 30 मितर के लिए 500 मितर के लिए कितना रुपीया है 50 रुपीया है यह मीरा है गोचन तो देखते इसको यह पर बनाते हैं यानि कि पहला मृटर जो मेरा गठा खाना के तो उसका देर सो रुपिया है अद दूसरा मिटर खा गड़ा खाना गया तिक उसके पचास रुपिया एड़ होगा यानि कि देर सो पचास कितना हो जागा दूस सो और तीसरा मिटर के लिए पचास रुपिया फिर एड़ होगा तो और हाई से हो जागा और चौंता मेटर के लिए यानिकि तीन सो यानिकि पचास रपिया मेरा बठते जा रहा है इसे चलिए हम इसको हम चे करती है रपी में है की नहीं तो इसको हम डी निकालते है सार बंतर इसको हम ऐसे लिख सकते हैं सार बंतर डी 1 बरावर a2 माइनस a1 a2 कितना है a2 है a2 है a3 ए4 a2 भी 100 तो यहां पर लिखेंगे 200 a1 कितना है 2100 तो यहां पर लिखेंगे 1500 लिखाटा देंगे तो कितना हो जाएगा पचास, यह होगी आप सारवंतर दूसरा निकालते हैं, अब हम D2 निकालते हैं, D2 बराबर क्या हो जागा, A3 माइनस A2, A3 कितना है, A1, A2, A3, A3 मेरा आरहाईशो है, तो यहां पर लिखेंगे आरहाईशो, A2 कितना है, 200 है, तो यहां पर लिखेंगे 200, इसको घटाएंगे पचास, यानि कि देखिए होर स्थिते मेरा सारवंतर हैं बराबर है, अब इस घटाते जाएगा, तो मेरा 50 ही आएगा होर स्थिते में, यहां पर लिखेंगे, इस इस एपी का, इस एपी का, सारवंतर, सारवंतर D, पचास है, इस लिए, यहां एपी में हैं, इस मेरा एंसर आगया है, तो फ्रेंट्स उमीद है कि इस सवाल आपको समाज में आगया होगा, तो फ्रेंट्स धनेवाद,